Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम इस वीडियो में करेंगे class 7th Hindi Manjari book का पाठ तीन, वीरों का कैसा हो वसंत कविता के प्रश्न अभ्यास। और इस कविता की व्याख्या का वीडियो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहां से उसकी व्याख्या यानी कविता का अर्थ देख सकते हैं। तो चलिए इस पाठ के प्रश्न अभ्यास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कुछ करने को। प्रश्न एक, अपने आसपास किसी सैनिक से मिलकर उनके कार्य क्षेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त कर उसे अपने शब्दों में लिखिए। तो आप अपने आसपास किसी सैनिक से मिलकर उनके कार्य क्षेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करें और फिर उन्हें अपने शब्दों में लिखिए। तो ये प्रश्न आपको खुद करना होगा। प्रश्न दो, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के मुख्य केंद्र दिल्ली, मेरठ, झांसी, कानपुर और लखनऊ आदि थे। इन स्थलों पर स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व करने वालों के नामों की सूची बनाइए। तो इसका उत्तर है दिल्ली में बहादुर शाह जफर, मेरठ में धन सिंह, झांसी में महारानी लक्ष्मीबाई, कानपुर में नाना साहेब और लखनऊ में बेगम हजरत महल। तो ये तो इनकी लिस्ट हो गई। प्रश्न तीन, इस कविता में कई गायकों ने अपना स्वर दिया है। अपने शिक्षक अथवा बड़ों के मोबाइल फ़ोन पर इस कविता को सुनकर लयबद्धता के साथ याद कीजिए और विद्यालय के किसी कार्यक्रम में प्रस्तुत कीजिए। तो ये भी एक एक्टिविटी है जो छात्रों को स्वयं करनी है। विचार और कल्पना। प्रश्न एक, एक वीर सैनिक सारी सुख सुविधा को त्याग कर देश की रक्षा में सन्नद्ध रहता है। दुर्गम बर्फ यानी जहाँ कठिन मार्ग होता है उसे दुर्गम कहते हैं, से घिरी पहाड़ियों पर स्थित किसी सैनिक को किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता होगा, सोचकर लिखिए। तो इसका उत्तर है, बर्फ से घिरी दुर्गम पहाड़ियों पर तैनात वीर सैनिकों, सा पर ए की मात्रा लगेगी, को बहुत सारी तकलीफों का सामना करना पड़ता है। वह खराब मौसम के बीच शून्य से नीचे तापमान होने पर भी निडर होकर देश की सीमा की सुरक्षा करते हैं। साथ ही उन्हें शत्रुओं से भी चौकन्ना रहना पड़ता है, यानी सावधानी बरतनी पड़ती है। प्रश्न दो, सेना के तीन अंग हैं, थल सेना, वायु सेना और जल सेना। थल सेना अलग होती है, वायु सेना अलग होती है और जल सेना अलग होती है। ये सेना के तीन अंग होते हैं। सैनिक के रूप में सेना के किस अंग में भाग लेना चाहोगे और क्यों? यानी ये सवाल छात्र से किया गया है कि वो इन तीन सेना के अंगों में से कौन सी सेना में जाना पसंद करेगा। तो ये तो छात्र को स्वयं करना है। कविता से वीरों का कैसा हो वसंत, कविता में कौन कौन पूछ रहा है? तो उत्तर है हिमालय, सागर, धरती, आकाश, सभी दिशाएँ पूछ रही हैं कि वीरों का वसंत कैसा होना चाहिए। प्रश्न दो, वीरों के लिए वसंत का रंग और रण का क्या स्वरूप है? तो उत्तर है, वीरों के लिए वसंत का रंग और रण का स्वरूप इस प्रकार है कि वीर वसंती चोला पहनकर रणभूमि के लिए प्रस्थान कर रहे हैं और वो युद्ध में जाने के लिए तैयार हैं। प्रश्न तीन, निम्नलिखित पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। सब पूछ रहे हैं दिग दिगंत, वीरों का कैसा हो वसंत। तो इसका उत्तर है, कावित्री कहती हैं कि सभी दिशाओं के छोर पूछ रहे हैं, यानी चारों दसों दिशाओं से ये आवाज़ आ रही है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है कि वीरों का वसंत कैसा होना चाहिए। प्रश्न तीन का ख है, रंग और रण का विधान, मिलने आए हैं आदि अनंत। तो इसका उत्तर है, कावित्री का कहना है कि रणभूमि में वीर बसंती चोला पहनकर जब उतरते हैं तो उन्हें अपनी जीवन मृत्यु का भय नहीं होता है। प्रश्न तीन का ग, बिजली भार दे वह छंद नहीं, है कलम बंधी स्वच्छंद नहीं। तो इसका उत्तर है, प्रस्तुत पंक्तियों में कवित्री कहती है कि अब वीरों में जोश दिलाने वाले छंदों की कमी पड़ गई है, क्योंकि अंग्रेज़ों द्वारा उनकी कलम की स्वच्छंदता छीन ली गई है। प्रश्न चार, कविता में कवि अतीत से मौन त्यागने के लिए क्यों कह रहे हैं? तो इसका उत्तर है, कावित्री अतीत से मौन त्यागने को कहती है कि बताओ कैसे लंका में आग लगी और कुरुक्षेत्र का युद्ध क्यों लड़ा गया, इन युद्धों से क्या मिला और क्या-क्या खोना पड़ा। कवित्री लोगों को युद्ध में होने वाले जो हानि है, जो नुकसान है, उससे बचाना चाहती हैं। अगला है भाषा की बात। प्रश्न एक, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो यहाँ कुछ शब्द दिए हैं, हमें इनके पर्यायवाची लिखने हैं। भू, भू कहते हैं पृथ्वी, धरती, वसुंधरा। नभ होता है आकाश, आसमान, व्योम। पुष्प, फूल, कुसुम, प्रसून। मधु कहते हैं शहद, मकरंद और पुष्प रस को। बिजली होती है विद्युत, चपला और दामिनी। भाषा की बात का प्रश्न दो, दो या दो से अधिक शब्दों का संक्षेपीकरण करके एक नया सार्थक शब्द बनाने की प्रक्रिया को हम समास कहते हैं। समास की विधि द्वारा बने शब्द को समस्त पद कहते हैं, जैसे कौरवों का क्षेत्र यानी कुरुक्षेत्र। निम्नलिखित समस्त पदों का विग्रह करें। शीलाखंड यानी शीला का खंड, सिंहगढ़ यानी सिंह का गढ़, हिमांचल यानी हिम का आंचल, गल बाहें यानी गले में बाहें, धनुष बाण यानी धनुष और बाण। प्रश्न तीन, दिए गए मुहावरों का अर्थ लिखकर उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो पहला दिया हुआ है दांत खट्टे करना यानी हरा देना, पराजित करना। इसका वाक्य प्रयोग इस प्रकार होगा, पृथ्वीराज चौहान ने तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गौरी के दांत खट्टे कर दिए। अगला है ईंट से ईंट बजाना। इसका अर्थ होता है भयंकर नुकसान करना। तो इसका वाक्य प्रयोग कुछ इस प्रकार है, शहीद भगत सिंह जैसे क्रांतिकारियों ने अंग्रेज़ों की ईंट से ईंट बजाकर रख दी थी। तीसरा है छक्के छुड़ाना यानी बुरी तरह हराना। भारत के सैनिकों ने पाकिस्तानी सैनिकों के छक्के छुड़ा दिए। और आप इसकी जगह कुछ और वाक्य प्रयोग भी कर सकते हैं। अंगारों पर चलना यानी इसका अर्थ होता है जोखिम भरे काम करना। तो इसका वाक्य प्रयोग होगा, अंग्रेज़ों के विरुद्ध क्रांति करना अंगारों पर चलने के बराबर यानी समान था। आखिरी है खेत रह जाना। उत्तर होगा रणभूमि में मारा जाना। तो इसका वाक्य प्रयोग होगा, कारगिल की लड़ाई में हमारे देश के सैकड़ों जवान खेत रहे। तो ये तो प्रश्न अभ्यास हो गए। इस कविता की व्याख्या का वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको इस किताब से जुड़े सभी पाठों की प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगी, तो आप उस डिस्क्रिप्शन में जाकर प्लेलिस्ट के लिंक्स के द्वारा सारे पाठों के अर्थ और प्रश्नोत्तर देख सकते हैं। और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, जिससे आपको मेरे चैनल पर दिए हुए Class 7th की रेनबो बुक के भी अपडेट्स मिलते रहें और उसकी प्लेलिस्ट की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप Class 7th की इंग्लिश और हिंदी दोनों के वीडियोस देख सकते हैं।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।